नमस्ते, मैं Kumar Utpal, Limca book of world record holder. आज मैं बतलाना चाह रहा हूं contribution of Bihari Muslim in freedom struggle. आपको आज़ादी के दीवाने नाम से हमारे लाल किला में स्थापित किया गया है म्यूजियम। भारत सरकार के द्वारा यह स्थापित आज़ादी के दीवाने नाम से म्यूजियम स्थापित किया गया है, जिसमें बिहार के 7 मुसलमानों के कंट्रीब्यूशन से संबंधित फोटोग्राफ्स और उनके बारे में चर्चा की गई है। आज उसमें से जो 5 नामचीन व्यक्ति हैं उनके बारे में आप लोगों को बतलाना चाह रहा हूं, जिसमें आपको विभिन्न परीक्षाओं bpsc में मुख्य रूप से और upsc और अन्य पब्लिक सर्विस के कमीशनों में यह पूछा जाएगा। चलिए मैं शुरू कर रहा हूं। सबसे पहले आज मैं शुरू कर रहा हूं बत्तख मियाँ के बारे में शुरू कर रहा हूं। वह बत्तख मियाँ जो गांधी जी को बचाने के लिए अपने जुल्मों सितम झेले। बत्तख मियाँ आपको बतला दे रहे हैं, जो नील के खेती करवाने वाले मैनेजर थे, वह मैनेजर इरविन के यहाँ रसोईया का काम करते थे। गांधी जी को जब 1917 में गांधी जी चंपारण पहुँचे हुए थे तो उनको भोज पर आमंत्रण किए और इनको कहा गया कि आप गांधी जी को दूध में आप जहर, मीठा जहर मिला दीजिए। आपको यह बात जा करके उन्होंने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को यह जा करके बात कह दी और वह जो है सो यह घटना जो है और यह गांधी जी नहीं मरे। तो आपको इरविन ने क्या किया कि इनको रसोईया के पद से निकाल दिया गया। यह साधारण गरीब आदमी थे और इनको झोपड़ी को इनको तोड़ दिया गया। इनको और इनके परिवारजनों पर काफ़ी लाठी बरसाई गई। यह जुल्मों सितम जो है इन्होंने झेला, लेकिन गांधी जी को बचाने के लिए इन्होंने पूरा कष्ट सहा, लेकिन उनको बचा लिया। कल 2 अक्टूबर था, मैं कल ही इस पर वीडियो बनाने जा रहा था, लेकिन कल मौसम इतना बेरुख था, इतनी वर्षा हो रही थी कि बना नहीं सका। तो आज 3 अक्टूबर को अब बना रहा हूं आपको। तो बत्तख मियाँ जो अपने सारी जुल्मों सितम झेल करके गांधी जी को बचाए थे। जब 1950 में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के राष्ट्रपति के रूप में मोतिहारी में पहुंचे तो उन्होंने देखा कि एक भीड़ से एक बूढ़ा आदमी आपको आगे बढ़ रहा है। तो उन्होंने पहचान लिया ये तो बत्तख मियाँ हैं और उनको आदर सहित मंच पर बुलवाया और उनको कुर्सी पर बैठवाया और सारी बातें उनके बारे में आम लोगों को बतलाया। और उसी समय उन्होंने 35 एकड़ ज़मीन उनके एप्रिसिएशन के लिए उन्होंने ऑर्डर कर दिया। लेकिन आज भी उनके परिवारजनों को यह 35 एकड़ क्या 35 किलो अनाज तक नहीं मिल पाया। यह कष्ट में ही मर गए, लेकिन इनको कोई देखने वाला रहनुमा नहीं आया सामने। तो बत्तख मियां अंसारी का गांधी जी को बचाने में इनकी अहम भूमिका रही है। मैं आपको बतला रहा हूं, आप यह तस्वीर आप देख रहे हैं, यह तस्वीर जो है सो आपका बत्तख मियां का यह तस्वीर है जो इनके बारे में नीचे लिखा गया है गांधी जी के प्राण रक्षक। आप देख रहे हैं गांधी जी के प्राण रक्षक हैं, स्वतंत्रता सेनानी बत्तख मियां अंसारी हैं। इनका भी जन्म गांधी जी के जिस वर्ष जन्म हुआ था 1869 में, उसी वर्ष इनका जन्म हुआ है। मृत्यु 1957 में हुआ है। यह आपको देखने से भी गांधी दूसरे गांधी की तरह लगते हैं। दूसरे गांधी तो भले ही सीमांत गांधी खान अब्दुल गफ्फार खान थे, लेकिन आपको देखने में और उनका वेशभूषा और उनकी चेहरा में जो चमक दिखाई पड़ती है वह चमक कहता है कि जरूर ही यह तो आपको कष्ट में चले गए लेकिन देश आबाद रहेगा, यह इन्होंने कह के चले गए। सही में देश आज आबाद है, लेकिन इनको लोग भूल चुका है। यह हम सबको जरूर आज के दिन प्रण लेना चाहिए कि इनके जो हमारे बापू को बचाने वाले, प्राण बचाने वाले हैं, इनको भी हम बहुत आदरपूर्वक इनकी चर्चा करेंगे हैं। यह जो 5 व्यक्ति के बारे में आज हम बतलाने जा रहे हैं वह सही में भारत के रत्न है और इनको भारत रत्न से नवाजा जाना चाहिए, इनको सिलेबस में इनको पढ़ाना चाहिए, क्योंकि यही हम लोगों के रहनुमा हैं, यही हमारे सब कुछ हैं। चलिए मैं आपको बतला रहा हूं, देखिए इनकी पुतोहू हैं, एक झोपड़ी में वह रहती हैं। आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पर मैं आपको, आप देखिए यह इनकी झोपड़ी है।
फूस और बांस की झोपड़ी, साधारण सी झोपड़ी में, साधारण से कपड़ों में लिपटी हुई एक साधारण से महिला कष्टों को झेल रही है, लेकिन चू शब्द भी नहीं बोल रही है। और वह जो है बत्तख मियाँ की ये पुतोह हैं। और मैं आपको बतला रहा हूँ, यह एक लेटर आपको दिखा रहा हूँ, फारूक शेख जो बहुत बड़े अभिनेता हैं, और वह फारूक शेख ने इनके बारे में लिखा है कि और इनके दुख दर्दों को के बारे में हाल समाचार पूछा है। लेकिन इनको फारूक शेख तक कौन पहुंचाएगा, क्योंकि ये निरक्षर साधारण ग्रामीण है, इनको पता नहीं है कि बम्बे कैसे जाया जाए, कैसे फारूक शेख से मिला जाए। और फारूक शेख जो है अपने हाथों से यह लिखे हैं, इससे आप समझ जाइए फारूक शेख जैसे नामचीन आपको अभिनेता इनके बारे में जब जाने तो लेटर लिखे हैं, यह बहुत बड़ी बात है। लेकिन हम लोग बिहारी जो हैं आज भी इनके बारे में जो अच्छा सोचना चाहिए, इनके लिए आगे बढ़ करके आगे आना चाहिए, सो हम लोगों में काफ़ी कमी है। सरकार के तरफ से भी इनको आगे लाना चाहिए। आपको मैं बतला रहा हूँ, bpsc में यह प्रश्न पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने इनकी चर्चा आपको किया है। एक और दूसरे व्यक्ति हैं प्रोफेसर अब्दुल बारी, जिन्होंने अपने जान कुर्बान करके भी राज्य की सेवा ही नहीं किया, राज्य की सेवा के माध्यम से देश की सेवा की है। इनका जन्म जो है शाहाबाद विलेज कंसुआ आप में जो जहानाबाद में अवस्थित है, वहाँ इनका गांव अवस्थित है। तो आप देख रहे हैं कि यह जो हैं कंसुआ के रहने वाले जहानाबाद बिहार के यह व्यक्ति हैं आपको, और वहाँ पर इन्होंने अपना बचपन का जीवन पाया था। यह आपको बीएन कॉलेज, इन्होंने आपको ग्रेजुएट 1918 में किए, पोस्ट ग्रेजुएट हिस्ट्री में पटना कॉलेज से किए हैं, पटना यूनिवर्सिटी से किए। और जब आपको राजेंद्र बाबू आपको बिहार नेशनल कॉलेज की स्थापना जब हुई और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रिंसिपल बने, तो ये भी आपको हिस्ट्री विभाग के प्रोफेसर बने। अनुग्रह नारायण सिन्हा, डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिन्हा भी इसके आपको प्रोफेसर बने हैं। तो यह जो है आपको यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ, आपको हाईलाइट कर रहा हूँ कि अब्दुल बारी के साथ साथ अनुग्रह बाबू भी सम्मिलित थे, इसको ध्यान में रखिएगा। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रिंसिपल थे, अनुग्रह बाबू और आपको अब्दुल बारी जो हैं सो भी आपको प्रोफेसर रहे हैं। बिहार नेशनल कॉलेज की स्थापना जो हुआ है उस समय सदाकत आश्रम में ही स्थापना हुआ है। इनके पिताजी जो हैं सो आपको बता देते हैं कि आपको सोन नदी के किनारे आपको एक गांव है कोइलवर, उस गांव में वहां जाकर के रहने लगे और वह गांव का छोटा सा टोला है जिसको पठान टोली कहा जाता है, उसी में रहने लगे। बिहार सरकार ने उस पुल का जो कोइलवर पुल के नाम से जाना जाता है, इनके आदर में, इनके ऑनर देने के लिए उसका नाम प्रोफेसर अब्दुल बारी आपको पुल नामकरण कर दिया गया। मैं आपको बता दे रहा हूं कि 1917 में भी आपको गांधी जी के साथ यह काम किए और 1920 से आपको असहयोग आंदोलन से लेकर के सविनय अवज्ञा, civil disobedience movement, quit India movement में बढ़ चढ़ करके इन्होंने हिस्सा लिया। जब आपको बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने 1937 के प्रोविंशियल इलेक्शन में इनको आपको चंपारण से टिकट दे दिया, तो आपको मालूम है कि 5 कांग्रेस के मुसलमान उम्मीदवार जीते थे, जिसमें प्रोफेसर अब्दुल बारी भी जीते थे। मैं एक बात कह देना चाहता हूं कि जो प्रथम मुख्यमंत्री बिहार के बने थे, जो उस समय प्रधानमंत्री कहा जाता था, वह जो है बैरिस्टर यूनुस साहब, वह इनके खास रिलेटिव थे और उन्होंने इनको कहा था कि आप आ जाइए मेरे पार्टी में, लेकिन इन्होंने नहीं गए और कांग्रेस के साथ आपको कंधे में कंधे मिला करके एक आपको सहायक के रूप में आपको कार्य करते रहे। मैं बता रहा हूं कि 1937 में जब आपको कांग्रेस की 3-4 महीने के बाद जब आपको कांग्रेस की सरकार बनी तो उसमें यह डिप्टी स्पीकर बिहार असेंबली के यह बने। आपको यह एक बहुत बड़ी चीज़ है। प्रथम deputy speaker of Bihar assembly के प्रोफेसर अब्दुल बारी थे। आपको बता देते हैं कि आपको देश जब आज़ाद होने की स्थिति में था 1947 में, तो यह बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी के यह अध्यक्ष थे प्रोफेसर अब्दुल बारी। तो इनका ध्यान आप लोग रखेंगे। मैं आपको आगे बता रहा हूं कि जब कांग्रेस के द्वारा लेबर इंक्वायरी कमेटी बनी थी under the chairmanship of Rajendra Prasad, तो उसमें यह वाइस चेयरमैन के पद पर इनको नियुक्ति की गई थी। लेबर से संबंधित इनका कृत संकल्पता को देखते हुए कृत संकल्पित व्यक्ति थे, जिसके कारण इनको नेताजी सुभाष चंद्र बोस, जो president of Jamshedpur labour association के थे, उन्होंने डिसाइड किया था कि मैं इस पद से हट जाऊंगा और प्रोफेसर अब्दुल बारी को इसको दे दिया जाएगा, और वही हुआ। और अब्दुल बारी जो हैं वह आपको सुभाष चंद्र बोस के बाद यह पद ग्रहण करने वाले आपको जुझारू कांग्रेसी नेता थे। मैं आपको बतला रहा हूं कि इन्होंने आपको जमशेदपुर लेबर एसोसिएशन जो टाटा वर्कर यूनियन 1937 में कहलाया, उसके भी यह प्रेसिडेंट रहे हैं। मैं आपको बतला रहा हूं कि भले ही इनके नामों को आदर देने के लिए झारखंड की सरकार और बिहार की सरकार ने कई संस्थाओं का नाम दिया गया, जिसमें आपको झारखंड में तो कई संस्थान है, जैसे अब्दुल बारी मेमोरियल कॉलेज गोलमुरी जमशेदपुर है, अब्दुल बारी टाउन हॉल जहानाबाद में बिहार सरकार के द्वारा दिया गया। आपको उसी तरह से साक्षी जमशेदपुर में बारी मैदान है, और मैंने पहले भी चर्चा कर दिया था कि professor Abdul Bari rail road bridge Koilwar में स्थापित है। तो यह जो है इनके यह सब ऑनर इनके व्यक्तित्व और कृतित्व और वक्तृत्व के सामने बहुत कम है। इन लोगों को तो भारत रत्न की उपाधि दी जानी चाहिए थी। मैं आपको बतला रहा हूं, आप देख रहे हैं कि यह उनका उनकी जो तस्वीर है, आप उस तस्वीर को अवलोकन करेंगे। यहाँ पर आपको उनकी डेथ हो गई है, जनाजा निकलने जा रही है। उसी जनाजा को एक तरफ खड़े हैं, एक तरफ गांधी जी खड़े हैं और दूसरे तरफ उनके पुत्र हैं, उनको कंसोल कर रहे हैं। गांधी जी इनके जो ही इनको पता चला तुरंत वहाँ पर पहुँचते हैं। वह गांधी जी के साथ पहले पूर्व का जो तस्वीर है इसमें प्रोफेसर अब्दुल बारी यहाँ दिखाई पड़ रहे हैं और यह गांधी जी यहाँ पर, यह गांधी जी हैं, आपको गांधी जी यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं, यह गांधी जी हैं। तो आपको मैं बता रहा हूँ, यह आपको ध्यान रखिएगा, गांधी जी के साथ इनकी तस्वीर है। मैं आपको बता रहा हूं कि लेबर यूनियन के जो पदाधिकारी हैं उनके साथ अब्दुल बारी सेंटर में बैठे हुए हैं, एक बच्चे को आशीष दे रहे हैं। यह आपको दिखाई यहाँ पर आपको यह जो है आपको यहाँ पर एक्चुअली बीच में जो बैठे हुए हैं वह आपको अब्दुल बारी हैं, यह आपको दिखाई पड़ रहा होगा। यही अब्दुल बारी है, ये अब्दुल बारी है, ठीक है ना, यही अब्दुल बारी हैं, बीच में केंद्र में बैठे हुए हैं और उनके साथ बैठे हुए हैं और भी लेबर यूनियन के लोग हैं, उनके साथ बैठे हुए हैं। मैं उनकी जो कब्रगाह है जहां पर पीरमुहानी पटना में अवस्थित है उनको भी आपको दिखला रहा हूं। मैं ये बात बतलाना चाह रहा हूं कि इनका जो काम हुआ है यह बहुत शिक्षा के क्षेत्रों से लेकर के लेबर पार्टी के स्थापना और उनके दुख दर्दों को के साथ खूने दिल जलाया है इन्होंने। मैं आपको बता रहा हूँ गांधी जी के रिक्वेस्ट पर आपको यह जो है जमशेदपुर से आपको आ गए, यह पटना आ रहे थे, लेकिन आपको किनकी बुरी नज़र पड़ गई कि इनको फतुहा, यहाँ पर आप देख रहे हैं, हम अंडरलाइन कर रहे हैं, फतुहा रेलवे क्रॉसिंग पर 28 मार्च 1947 को इनको कोई गोली मार दिया और इनकी शहादत हो गई। गांधी जी तुरंत इनके शहादत में आपको शामिल हुए। मैं बतला रहा हूं ऐसी किनकी बुरी नज़र पड़ी कि जो इनका जान ले लिया, जो देश के लिए हर हमेशा दलितों, गलितों, शोषितों, पीड़ितों और सभी वर्गों के लोगों को साथ में लेकर के गांव गरीब के गुरुबाओं के साथ यह कंधे में कंधे मिलाकर चलने वाले स्वतंत्रता सेनानी को कौन इनका जान ले लिया, यह आज भी प्रश्न चिन्ह बना हुआ है। लेकिन इस पर कोई कमेटी नहीं बनी, इस पर कोई खोज नहीं की गई है। यह एक दुखद पहलू है, जबकि देश की खातिर ये आपको शहीद हो गए, लेकिन इनको जो है भारत रत्न आज तक नहीं दिया गया। चलिए मैं एक बात और आपको बतला देना चाहता हूं कि मैंने आपको बतला है कि आपको सुभाष चंद्र बोस जो हैं सो इनके पहले लेबर यूनियन के अध्यक्ष थे, बाद में माइकल जॉन जो हैं सो हुए हैं। मैं आगे आपको बढ़ रहा हूं। अब मैं आगे आ रहा हूं पीर मुहम्मद मुनीस। पीर मोहम्मद मुनीस के ही लेखन क्षमता के कारण उन्होंने दुखी आत्मा से प्रताप जैसे पेपर में वह लिखते थे और चंपारण के जो आपको निलहे किसानों की दुख दर्दों को बांटते थे। भले ही अंग्रेज इनसे तंग आकर के बदमाश पत्रकार की उपाधि दे दिया था और चर्चा करता था, लेकिन यह सही में आपको देशभक्त पत्रकार थे। इनको तो हम लोगों को जितना आदर देना चाहिए वह कम है, क्योंकि इन्होंने उसी के कारण अंग्रेज ने इनको जो एक स्कूल के टीचर थे और वह स्कूल के गुरु ट्रेनिंग स्कूल के टीचर थे, उनको निकाल दिया गया और वह जो हैं सो स्वतंत्र रूप से प्रताप में पत्रकारिता करते रहे, दुखी आत्मा से लिखते थे, चंपारण के प्रजा पर अत्याचार लिखते रहे और गांधी जी को जो लेटर लिखे उसी के कारण जो है गांधी जी चिट्ठी लिखने वाले भी यही थे और जब वहाँ से गांधी जी रिप्लाई किए तो उसका भी इन्हीं के टेलीग्राम, इन्हीं के नाम से टेलीग्राम आया और राजकुमार शुक्ल जा करके गांधी जी को कलकत्ता से ले आए। इनके पिताजी का नाम फतिंगा मियाँ था। और यह जो है तो जब गांधी जी आते हैं बेतिया 1917 में, 22 अप्रैल 1917 को जब यह फर्स्ट टाइम बेतिया पहुंचते हैं, हजारीमल धर्मशाला में ठहरते हैं और वहां से तुरंत भारत के इतिहास में यह पहली घटना है जब एक पत्रकार के घर जा करके उनकी माता से आशीर्वाद लेने के लिए गांधी जी उनके घर पहुंच जाते हैं और वहां पर आशीर्वाद लेने के बाद वह फिर लौटते हैं। पीर मोहम्मद मुनीस साए की तरह गांधी जी के साथ चंपारण में रहे और उनको हिंदी लिखने में गांधी जी को दिक्कतें होती थी तो उसको वह निपटारा वह खुद करते थे। गांधी जी को हिंदी पढ़ाने का काम, बतलाने का काम यह खुद करते थे, क्योंकि गांधी जी उससे पूर्व तो अफ्रीका में रहे, अंग्रेजी में लिखना पढ़ना, वकालत और बैरिस्ट्री की डिग्री भी अंग्रेजी में लिए थे, इसलिए उनको हिंदी की उतनी सूक्ष्म जानकारी नहीं थी जो पीर मोहम्मद मुनीस एज ए शिक्षक, एज ए रसोईया उनके और उनके साय की तरह हर चीज़ का ख्याल करते रहे पीर मोहम्मद मुनीस। यह पीर मोहम्मद मुनीस आपको बता देते हैं कि बिहार हिंदी साहित्य सम्मेलन की अध्यक्षता भी किए थे, अध्यक्ष भी हुए और हिंदी के लिए भी उन्होंने काफ़ी कुछ योगदान किया था। मैं आपको बतला रहा हूं Muhammad Yunus के बारे में। Muhammad Yunus जो हैं सो 4 मई 1884 में आपको पनहेरा विलेज जो मसौढ़ी रेलवे स्टेशन तरेगना में जन्म लिया था। पहले पटना जिला के अंतर्गत आता था, वहीं पर इनका जन्म हुआ था। इनकी मृत्यु जो हुई है लंदन में हुई है। जब यह टहल रहे थे तो हार्ट अटैक हो गया और वह जो हैं सो आपको वहीं पर ये वह दफनाए गए। ब्रुकवुड मुस्लिम ग्रेवयार्ड लंदन में वह दफनाए गए। इनके ग्रैंडफादर भी मुंगेर के बहुत ही नामचीन आपको डिस्ट्रिक्ट जज थे। इनके फादर भी एडवोकेट रहे हैं, ब्रदर भी बैरिस्टर ऑफ पटना के रहे हैं। फर्स्ट इनकी पत्नी जो हुई है आपको वह जो है मौलवी अब्दुल जब्बार मिर्जापुर के थे, वह उनकी बेटी थी, लेकिन वह 1924 में ही डेथ कर गई, तो इनकी दूसरी शादी हुई। इनके एल्डर सन जो इनके जब प्रथम आपको चीफ मिनिस्टर हुए थे और उससे पहले जब पार्टी का काम करते थे तो उस समय प्राइवेट सेक्रेटरी के रूप में, पॉलिटिकल सेक्रेटरी के रूप में इनका साथ दिए। और वह जो है आपको बता देते हैं कि standing counsel to government of Bihar 1945 तक रहे और इनका अपॉइंटमेंट पटना हाई कोर्ट के जज के रूप में हुआ, लेकिन तब तक इनकी स्थिति बहुत खराब हो गई थी और बहुत कम उम्र में ही 1946 में 40 वर्ष के उम्र में वह डेथ इनके बड़े लड़के हुए। दूसरे लड़के भी मोहम्मद याकूब यूनुस जो थे एडवोकेट पटना हाई कोर्ट के थे और फाउंडर थे Bihar state president of all India Muslim Majlis e Mushawarat के 1967 में रहे। आपको AMU Aligarh Muslim university के ओल्ड बॉयज एसोसिएशन के भी प्रेसिडेंट रहे हैं। इनका जो डेथ है 2004 में ग्रैंड होटल फ्रेजर रोड में हुआ था। इनके घर का नाम दारूर मल्लिक था और आपको बता देते हैं दारूर मल्लिक जो है यहाँ पर आपको दिखाई पड़ रहा है, दारूर मल्लिक है जो फ्रेजर रोड में अवस्थित है। आपको बतला देते हैं कि इन्होंने एक पार्टी बनाया था, वह पार्टी जो है मुस्लिम इंडिपेंडेंट पार्टी की स्थापना किए थे और वह जो है सो आपको बिहार के मुसलमानों के लिए 40 सीट तय की गई थी। उस 40 सीट में यह 20 सीट जीत करके आपको सबसे आगे रहे। मुसलमानों के सीट पर 20 सीट लाने वाले मुस्लिम इंडिपेंडेंट पार्टी ही थी। 5 कांग्रेस के मुसलमान कैंडिडेट जीते थे और रेस्ट जो है छोटी छोटी पार्टियां जीती थी, लेकिन मुस्लिम लीग की एक भी कैंडिडेट जीत नहीं पाए थे। इसको ध्यान में रखिएगा। इन्होंने आपको बहुत सारे इन्होंने काम किया था। लाहौर सेशन में 1908 में आपको ये अटेंड किए, लेकिन कुछ दिनों के बाद इन्होंने पार्टी छोड़ दिया। मैं आपको बतला रहा हूं कि यह आपको मिस्टर दीप नारायण सिंह जो भागलपुर के थे, जिनके आपको मेहनत से सेकेंड प्रांतीय कांग्रेस कमेटी की बैठक भागलपुर में हुई थी। आपको वैसे पहला प्रांतीय कांग्रेस की बैठक पटना में हुई थी। इनके मित्रगण जो थे वह एन सिन्हा थे, आपको मिस्टर किशन सहाय थे, ठीक है ना, ये लोग इनके बहुत मित्रगण थे। मैं आपको बतला रहा हूं कि आपको 1937 के इलेक्शन में आपको कांग्रेस जब कही कि हम नहीं बनाएंगे, जबकि सबसे अधिक सीट कांग्रेस के आई थी, तब यह जो है 20 सीट सेकेंड पोजीशन इन्हीं की थी। इन्होंने 3 से 4 महीने तक आपको बनाए हैं, आपको सरकार चलाए हैं, सरकार बहुत अच्छे तरीके से चलाए और इन्होंने आपको ये मुस्लिम इंडिपेंडेंट पार्टी की स्थापना इन्होंने किया है। यह आपको और वह पार्टी के 20 नेता जीते थे। मैं आपको बतला देता हूं कि यह जो है कई तरह के काम किए थे उस आप में, जिसमें और आपके मिनिस्ट्री इनके जो थे, मिनिस्टर साहब जो लोग थे इनके, वह बहुत ही अच्छे लोग थे, जिसमें अब्दुल वहाब खान जो रेवेन्यू मिनिस्टर थे, कुमार अजीत सिंह देव जो थे LSG minister थे, और बाबू गुरु सहाय लाल जो थे रिवर डेवलपमेंट मिनिस्टर थे। मैं आशियाना नगर में रहता हूँ, पटना में रहता हूँ। मेरे बगल में आपको मजिस्ट्रेट कॉलोनी है, वहाँ पर गुरु लाल सहाय सामुदायिक भवन है। कई बार उसमें जाने का अवसर हुआ है। लोगों ने पूछा कि भाई यह गुरु सहाय लाल तो मैंने नाम कभी नहीं सुना था, तो मैंने बतलाया कि यह प्रथम आपको रिवर डेवलपमेंट मिनिस्टर हैं। 1937 में मोहम्मद यूनुस साहब के नेतृत्व में जो गवर्नमेंट बनी थी उसमें यह मिनिस्टर थे। तो लोगों को बहुत कम लोग इनके बारे में जानते हैं, लेकिन इनके मिनिस्टर गुरु सहाय लाल मेरे पड़ोस में सामुदायिक भवन है जिसके बारे में आपको बतला रहा था। मैं आगे बढ़ रहा हूं कि मोहम्मद यूनुस जो कई तरह के काम किए थे, मैं आपको बतला रहा हूं। जेपी कृपलानी, मैं एक बात आपको और भी बतला दे रहा हूं, जब अब्दुल बारी के बारे में बता रहा था तो अब्दुल बारी बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी के 1947 में अध्यक्ष थे। ठीक आपको जब देश आज़ाद होने की स्थिति में था और देश आज़ाद 1947 में हुआ, उस समय देश के कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे जेपी कृपलानी, जो मुजफ्फरपुर में आपको अंग्रेजी के प्रोफेसर रहे थे और गांधी जी जब चंपारण आए थे तो उनको रिसीव करने वाले थे। मैं इसलिए चर्चा कर दे रहा हूं कि यह आपको जेबी कृपलानी सीतामढ़ी से आपको एमपी के पद पर यह आपको 1951 में जो इलेक्शन हुआ था उसमें वह जीते थे। और यह किसान मजदूर प्रजा पार्टी की स्थापना 1951 में ही किए थे। महामाया प्रसाद सिन्हा जो आपको स्टेट प्रेसिडेंट थे इस पार्टी के, उन्होंने क्या किया कि एमएलसी पद के लिए वही आपको आगे बताएंगे। मौलाना मंजूर इजाजी को कहा कि आपको जो कांग्रेस दी हुई है सीट, आप उससे इनकार कर दीजिए एमएलसी के पद पर। और वह इनकार तो कर दिए, लेकिन जा कर के यह जो हैं महामाया प्रसाद अपना गोटी सेट कर लिए और वह एमएलसी का पद झटक लिए। मैं आगे बताऊंगा एजाजी साहब के बारे में आगे। चलिए मैं अभी थोड़ा सा चर्चा इसलिए कर दिया हूं कि जेबी कृपलानी जो थे आपको बहुत अच्छा संबंध था Muhammad Yunus साहब से। Muhammad Yunus साहब को सरकार आपको राजकीय समारोह 4 मई के जो इनका बर्थडे है उसमें मनाया जाता है बिहार सरकार के द्वारा। मैं आपको बतला रहा हूं यह चहुमुखी प्रतिभा के धनी थे और अग्र सोची थे। और जो आदमी, संस्कृत में एक श्लोक है, अग्र सोची सदा सुखी, जो आगे की जिसकी सोच होगी वह सदा सुखी रहेगा। भले ही आज बिहार अब समझ में आ रहा है कि हमारे प्रथम मुख्यमंत्री जो थे Muhammad Yunus साहब, उनकी जो सोच थी अब जा कर के लोगों को समझ में आ रहा है कि उन्होंने कितना पहले वह काम कर दिया, लोगों को राह दिखा दिया, लेकिन हम लोग उस राह को अपना नहीं सके। अब हम लोग जागरूक हुए हैं, उसके तरफ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। मैं आपको बतला दे रहा हूं, प्रेस का यह फाउंडर थे, आपको इसी से समझ सकते हैं सर्च लाइट प्रेस, जिससे आपको सर्च लाइट अंग्रेजी में, प्रदीप जो है हिंदी में निकलता था, और हिंदी में जो निकलता था प्रेस हिंदी में आपको और अंग्रेजी में दोनों को पढ़ने का मेरा बचपन में मौका मिला है और वह आपको मैं बतला दे रहा हूँ। आज भले ही हिंदुस्तान हिंदी में और अंग्रेजी में आपको हिंदुस्तान टाइम्स वहीं से निकलता है, लेकिन उस समय सर्च लाइट और प्रदीप निकलता था। मैं आपको बता रहा हूं कि वही सर्च लाइट प्रेस की स्थापना इनके द्वारा की गई थी। यह आपको पटना टाइम्स जो है, आपको पटना टाइम्स की जो बात कर रहा हूं, यह पटना टाइम्स आपको वीकली में पेपर है, बाद में डेली पेपर बना और वह 1944 में डेली पेपर बना है। यह एक बहुत बड़ी बात है, इसको हम आपको घेर के बता दे रहे हैं। 1924 में यह पेपर वीकली स्टार्ट हुआ था पटना टाइम्स। मैं आपको बतला दे रहा हूं कि यह ओरिएंटल बैंक इंडिया लिमिटेड के भी आपको संस्थापक थे। आपको बता दे रहे हैं कि यह आपको इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग डेवलपमेंट लिमिटेड, जिसका ब्रांच बिहार, बंगाल, आसाम में था, उसकी संस्थापक अध्यक्ष चेयरमैन रहे हैं। ये ग्रेट इंडिया डेवलपमेंट लिमिटेड जो रेलवे के कामों को, रेलवे के प्रोजेक्ट को राजपुताना से लेकर के मारवाड़ तक फैलाए, रेलवे के जाल को फैलाने में इसका बहुत बड़ा अमूल्य योगदान है। ग्रेट इंडिया डेवलपमेंट लिमिटेड इसके संस्थापक यही रहे हैं। यह Bihar flying club, Bihar flying club जो है 2011 तक काम करता रहा, उसके संस्थापक Muhammad Yunus साहब ही रहे हैं। यह आपको बता रहे हैं बिहार प्रोविंशियल कोऑपरेटिव बैंक के या मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में भी यह काम किए। यह आपको यह जान लीजिए कि आपको डायरेक्टर रहे हैं, बैंक ऑफ बिहार के भी रहे हैं, डायरेक्टर और मैनेजिंग एजेंट रहे हैं बिहार यूनाइटेड इंश्योरेंस कंपनी का, जो ग्रैंड होटल पटना में इसका ऑफिस खुला हुआ था। ये मरते दम तक इन्होंने देश की ही नहीं सेवा किया, साहित्य की सेवा और चहुमुखी दिशाओं में इनका कार्य किया गया है। इसलिए संस्कृत में कहावत है, कृत्यस्य सजीवती, कृति ही जीता है, तो इनकी कृति आज भी अमर है। यह जब हार्ट अटैक इनको एक बार हो चुका था तो डॉक्टर ने इनको कहा था कि आप शांतिपूर्ण जीवन व्यतीत कीजिए क्योंकि हो सकता है दूसरे बार अटैक होगा। तो इन्होंने ये चले गए, मसूरी चले गए और मसूरी में 1944 से 45 तक वहाँ रहे। लेकिन वहाँ भी यह अपना कवित्व अब बिखेरने लगे, कविता की किताबें लिखे। आप यही समझ सकते हैं जस्टिस मनोहर लाल के पुत्र जो थे वह पुत्र आपको बीरबल लाल जो थे वह बहुत कम उम्र में मर गए, तो उनके लिए उन्होंने मरसिया लिखा। उसके बाद जो है हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए पयाम ई मोहब्बत लिखा। और उसके बाद यंग जनरेशन को आपको आगे बढ़ने के लिए आपको जीवन के प्रति जिजीविका और उत्साहवर्धन के लिए इन्होंने कलाम ई यूनुस लिखा। यह एक बहुत बड़ी साहित्यिक अवदान इनके द्वारा दी गई है। मैं आगे बतला रहा हूँ एक और भी हमारे आदरणीय स्वतंत्रता सेनानी परम आदरणीय मगफूर अहमद आज़ादी, जिन्होंने अपना जीवन समर्पित कर दिया। एमएलए के जो टिकट का ऑफर कांग्रेस ने किया था, मैंने अभी पूर्व में भी बता चुका हूं कि इन्होंने दे दिया दूसरों को, लेकिन पद के लोभ इनमें जरा सा भी नहीं था और इन अपना जीवन जो है भारत के लिए, भारत की मिट्टी की खातिर सब कुछ न्योछावर कर दिया। आप यही समझते हैं जब दो नेशन की बात मुस्लिम लीग के जिन्ना साहब करने लगे तो इन्होंने अलग से एक मुस्लिम लीग के पैरेलल एक संस्थान खड़ा किए और वह संस्थान का नाम है ऑल इंडिया जमहूर मुस्लिम लीग, और वह जो है सो टू नेशन थ्योरी का विरोध किए। आपको इनका गांव जो है मुजफ्फरपुर जिला अंतर्गत विलेज दिहुली है जो सकरा ब्लॉक में पड़ता है। यह अब शुरुआती दौर में गांव के मदरसा में पढ़े, उसके बाद यह जो है आपको वहाँ के दरभंगा के आपको नॉर्थ ब्रुक जिला स्कूल दरभंगा में इनका पठन पाठन हुआ, लेकिन वहाँ पर भी यह रुकने वाले और थमने वाले नहीं थे। यह तो आगे देश की खातिर आगे बढ़ने वाले थे। वहाँ पर रॉलेट एक्ट का समय था, रॉलेट एक्ट के विरोध में स्कूल से एक्सपेल्ड कर दिए गए, जिसके कारण जो है सो यहाँ पूसा हाई स्कूल से इन्होंने आपको मैट्रिकुलेशन किया। बाद में हायर एजुकेशन बीएन कॉलेज से पास किया। इनकी पत्नी अजीजुल फतिमा थी। इनकी शादी जो हुई है बहुत सादे समारोह में, वो भी खादी वस्त्र पहन करके हुआ था। पति पत्नी दोनों आपको सादे खादी ड्रेस में शादी किए हैं। यह खादी के प्रति इनका आत्मार्पण था, आत्मा से अर्पण करते थे। कोई भी एक साधारण से साधारण व्यक्ति शादी करते हैं तो खूब रंगीन चटकीले ड्रेस पहनते हैं, ब्राइडल ड्रेस आजकल लोग पहनते हैं, लेकिन ये सादे ड्रेस खादी को अपना करके इन्होंने खादी के महत्व को लोगों को दर्शाया, एक राह दिखाया। और आपको बता दे रहे हैं कि यह जो है आपको उस निकाह के अवसर पर इन्होंने जो खाने पीने आनंद मनाने के लिए लोग इकट्ठे होते हैं उसको भी, या फ्रीडम स्ट्रगल के मूवमेंट के बारे में चर्चा का एक मजलिस कायम कर दिया। मैं आपको बतला रहा हूं कि अजाजी साहब का जो नाम अजाजी है, उनका नाम ओरिजिनल मगफूर अहमद है, लेकिन इनके यह जो है अजाज हुसैन बदाऊनी, अजाज हुसैन बदाऊनी जो थे, उनका जो नाम है अजाज, यह आपको हाईलाइट कर दे रहा हूँ, उसी से इनका नाम जो है अपना नाम अजाजी रख लिए, जो मुरादाबाद के आपको खलीफा थे। हजरत फजल रहमान गंज मुरादाबाद के वह खलीफा थे, उन्हीं के शिष्य थे, तो उन्होंने अजाज से अजाजी अपना नामकरण कर लिए थे। यह आपको नवयुवकों को राष्ट्रीय प्रेम और स्वतंत्रता सेनानी बनने के लिए प्रेरित करने के लिए वॉलेंटियर की स्थापना किया, जो आपको रामायण मंडली, चरखा समिति, कानून ई निजात करके संस्थान का निर्माण किए। एक मुस्लिम होकर के रामायण मंडली, चरखा समिति और कानून ई निजात करने वाले यह प्रथम और काफ़ी जुझारू और राष्ट्र प्रेमी व्यक्ति थे। राष्ट्र के प्रति इनका बहुत ही दिलों से यह राष्ट्र को बहुत मानते थे और राष्ट्रीय अस्मिता को की पहचान इनको इनके रगों में भरी हुई थी। मैं आपको बतला रहा हूं कि एक और घटना आपको बता रहा हूं, मुठिया पद्धति जो है बिहार की अद्भुत पद्धति थी जो स्वतंत्रता सेनानियों के आर्थिक सहयोग के लिए बनाया गया था। मुठिया था कि हर घर से एक मुट्ठी अनाज लेकर के डोनेट करना था। एक दिन की घटना है जब यह एक गांव में पहुंचते हैं, वहां पर जाकर के इनके स्वयंसेवक और यह खुद मांगते हैं एक मुट्ठी अनाज के लिए, तो घर से आवाज़ आती है कि मैं नहीं दूंगा। तो वह उसके बाद जो है कि वह चल देते हैं, क्योंकि गांधीवादी विचारधारा के आदमी थे। लेकिन एक औरत की नज़र इन पर पड़ती है, वह कहती है भाईजान आप हैं तो आइए आप पानी, एक गिलास पानी तो पी लीजिए। उन्होंने कहा कि जब तक एक मुट्ठी अनाज नहीं मिलेगा मैं पानी तक नहीं ग्रहण करूंगा। संजोग से उनकी कजन सिस्टर उनकी थी दूसरे गांव में, उनको मालूम नहीं था कि इसी गांव में है, और वह पानी तब तक नहीं पिए जब तक उनको एक मुट्ठी अनाज नहीं मिला। मैं आपको बतला दे रहा हूं कि आज़ादी के समय आपको जंगे आज़ादी में कई तरह के पद्धति को अपनाया गया, जिसमें मुठिया पद्धति जो है बिहार का नमूना है, जो आज भी लोग उसको याद करते हैं। मैं आपको बतला रहा हूँ 1921 में इन्होंने अहमदाबाद कांग्रेस के सेशन में यह गए और वहाँ पर मोहानी साहब के कंप्लीट इंडिपेंडेंस को उन्होंने पूरे तन मन से सहयोग किया और उसके कारण जो है सो आज जो है सो हमको जंगे आज़ादी में आपको बहुत ज़्यादा सहयोग मिलता है। लेकिन गांधी जी के विरोध करने के बाद वह जो है इसको आपको बंद कर दिया गया। जो इनकलाब जिंदाबाद है आपको यही मोहानी साहब, हसरत मोहानी साहब दिए थे, जो भगत सिंह ने इनकलाब जिंदाबाद को काफ़ी पॉपुलर किए थे। मैं आपको बतला रहा हूं कि सरोजनी नायडू जो हैं के ने सेवा दल कांग्रेस में बनाया था, उसी के आधार पर इन्होंने आज़ादी ट्रूप बनाए थे, जो वॉलेंटियर को फ्रीडम स्ट्रगल कैसे प्राप्त किया जाए, कैसे वॉलेंटियर को, यंगस्टर को कैसे ट्रेनिंग दिया जाए, उसके लिए वह प्रेरित करते थे और उत्प्रेरक के रूप में यह काम करते थे। 1934 में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के साथ गांव-गांव में घूम करके आपको उस समय बहुत बड़ा भूकंप आया था, आपको पूरे तन मन धन से इन्होंने सहयोग किया है। लेकिन अब्दुल बारी जब बाई इलेक्शन में इनको पूर्णिया में अरेस्ट कर लिया गया तो आपको उसमें दिहुली कंस्पायरेसी में इनका भी नाम आया है। मैं आपको बतला दे रहा हूं कि इन्होंने आपको आज़ादी जो है अंजुमन खुद्दाम इ मिल्लत की स्थापना sir Syed Ahmad Khan educational society की तरह इन्होंने स्थापित किया, जिसके तहत स्कूल और कंपनी बाग मुजफ्फरपुर में आपको एक मस्जिद को इन्होंने जीर्णोद्धार करवाया और मुजफ्फरपुर शहर का सबसे बड़ा और सबसे सुंदर यह मस्जिद उन्होंने बनवाया। इस सोसाइटी के द्वारा इन्होंने खेल कूद में विशेष करके उस समय फुटबॉल होता था, उसके लिए इन्होंने सारा प्लेटफॉर्म उपस्थित करवाया। यह जो है आपका आपको बता दे रहे हैं कि डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा जी वहाँ पर उस समय आपको जब देश आज़ाद हुआ तो आपको वहाँ पर आपको वह जो है लेक्चरर LS college में हुए थे, उनसे यह मिलते जुलते थे और डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा को इन्होंने कई बार इस बात के लिए कहा था कि यह जो है उर्दू का डेवलपमेंट होना चाहिए। जब डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा संजोग से बिहार के मुख्यमंत्री बने तो उन्हीं की उत्प्रेरक तत्वों के कारण उनकी बातों को ध्यान में रख करके बिहार में द्वितीय राजभाषा डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा ने अपने मुख्यमंत्रित्व काल में आज़ादी साहब की बातों को ध्यान में रख करके उन्होंने द्वितीय राजभाषा घोषित किया। आपको बतला दे रहे हैं मोइन शहीद मोइन शाहिद जो हैं साहब जो हैं जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने इनके बारे में बाबा ई उर्दू कहा, father of Urdu in Bihar, means Urdu के लिए भी इन्होंने बहुत बड़ा काम किया है। आपको फ़खरुद्दीन अली अहमद उस समय जो आपको प्रेसिडेंट थे 1966 में, 66 इयर्स में वह डेथ कर गए। उन्होंने कहा था he was in forefront of India war of independence. Acharya Kripalani ने कहा था doctor Azazi was a great patriot, a devoted servant of humanity and lovable friends. आप समझ सकते हैं ऐसे वीर बांकुड़ा, ऐसे समर्पित व्यक्ति को हम लोगों के लिए या भारत रत्न से भी बड़ा रत्न है। आप सबको जय हिंद कहते हुए जय हिंद, जय भारत।